खाद्यान फसल जो है मुख्य रूप से बाजरा है राजस्तान की और अगर खरीफ फसलों की भी बात करें तो राजस्तान में मुख्य फसल के रूप में खरीफ में आता है बाजरा ऐसे में बाजरे के बीज को और उन्नत बनाने के लिए क्या किया जा रहा है और संकर बाजरा की कौन कौन सी किसमे है इसके बारे में बताईए बाजरा में अपने दो तरीके की जो खिसमे है वो खिसान काम में लेते हैं, एक संकर किसम होती है, एक कमपोजिट होती है, गमपोजिट को खिसान 2 से 3 वर्स तक काम में ले सकता है और संकर किस्म का बीज किसान को हर वर्स बदलना पड़ता है और संकर किस्मों में कई तरीके की किस्में पर्चलन में है जिसमें RHB 233, 234, RHB 173, RHB 177, MPMS 17 है कई संकर किस्मों का किसान प्रियोग करने है जो कि भारत सरकार दवारा चिन्यत है डॉक्टर साब अभी आपने नाम लिया कंपोजिट बीज और संकर बीज तो आप ये बताईए इन दोरों में क्या तो अंतर है और कंपोजिट बीज को तयार करने की क्या विधी है कंपोजिट बीज जो है वो खिसान दो से तीन वर्ष तक काम में ले सकता है और कंपोजिट बीज पैदा करना थोड़ा आसान है संकर किस्म के बनिश्पत क्योंकि कंपोजिट जो बीज होता है वो 15 से 20 लाइने जो हमारी जो सलटेर लाइने होती है जिनका हम चैन करते हैं उन को मल्टिप्लाई कर सकते हैं जिसको कि अपने दो से तीन साल तक काम में ले सकते हैं जबकि संकर किस्म में अलग-अलग तीन लाइनों का अपन चैन करके और उसका उत्पादन कर सकते हैं जी डॉक्टर साब अब हम यही जानना चाहते हैं कि जो संकर वीज के आपने बात कि और लाइनों की बात किये वो कौन सी लाइने हैं किस तरीके से इसका उप्योग हम बीज उत्पादन को और बहतर बनाने के लिए करते हैं ये बताईए बाजरे में संकर बीज उत्पादन के लिए मुखी रूप से तीन लाइनों का अपन प्रियोग करते हैं एक A लाइन होती है एक B लाइन और एक R लाइन तीनों लाइनों का विकास अलग-अलग रूप से किया जाता है और इनका जो परजनक बीज है वो हमारे संस्तान दोरा तैयार किया जाता है और A लाइन जो होती है उस पे जो बीज बनता है वो अपना संकर किस्म का बीज होता है और इनको maintain करने के लिए या इनको develop करने के लिए A line को open B line से cross कराते हैं और संकर किस्म बनाने के लिए A line को R line से cross कराते हैं